Hello friends, welcome to Mast Dishes. आज हम बनाएँगे प्रेशर कुकर में मशरूम मटर मसाला। इसमें टाइम और मेहनत दोनों ही बहुत कम लगती है और झट से बनके तैयार हो जाता है। ये भी हमने मशरूम ले लिया है। इनको लेके इसमें गर्म पानी डाल के अच्छे से इनको रगड़ रगड़ के वॉश कर लेंगे, जिससे जिससे मशरूम अच्छे से साफ हो जाए। ये भी हमारे मशरूम साफ हो चुके हैं। इनका ऊपर का साइड थोड़ा सा कट करके इस तरह से हम चार भागों में कट कर लेंगे। आप कोई भी शेप में कट कर सकते हैं। ये इधर हमने सरसों का तेल लिया है, इसमें फ्लेवर सब्जी का बहुत ही अच्छा आता है। ये हमने कुछ खड़े मसाले लिए हैं, इनको डाल देंगे, अच्छे से चटकने देंगे इनको। अब इधर ये हमने दो प्याज मीडियम साइज के लिए थे, इनको रफली चॉप कर लिया था स्लाइस में। अब इनको भी डाल देंगे, अच्छे से भून लेंगे इनको। और ये जो लहसुन लिया है इसको हमने बिल्कुल भी काटा नहीं है, काट के नहीं डालना है, बस ऐसे ही डाल देना है लहसुन को भी, ये आराम से इसमें गल जाएगा। ये हमें प्याज ज़्यादा और कुक नहीं करना है, बस हल्का सा लाइट पिंक होने तक पका लेंगे इसको। ये भी हमने ग्रीन चिल्ली ली है, ग्रीन चिल्ली आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग डालें जितना तीखा आपको पसंद है। ये हमने अदरक ले ली है एक इंच, इसको अच्छे से हमने ग्रेट कर लिया था। ये देखिए अभी प्याज हमारा इतना कुक हो चुका है। अब इसी स्टेज पे हम डाल देंगे, ये हमने दो टमाटर मीडियम साइज के लिए थे रफली चॉप किए। इसमें डालेंगे नमक, नमक आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग डालें। अब इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद अब इसमें डालेंगे बिल्कुल थोड़ा सा पानी, जिससे कि प्याज टमाटर हमारे अच्छे से सॉफ्ट हो जाए और गल जाए। अब इसमें लिड लगा के हम दो से तीन विसल आने तक अच्छे से इसको पकने देंगे। इधर तब तक हम इसका मसाला तैयार कर लेते हैं। ये हमने हल्दी पाउडर लिया है हाफ टी स्पून, इसमें डालेंगे एक टेबल स्पून धनिया पाउडर, एक टेबल स्पून garam MASALA पाउडर, और ये हम डालेंगे काश्मीरी लाल मिर्च हाफ टेबल स्पून, जिससे कि कलर बहुत ही अच्छा आता है सब्जी में। इसमें पानी डाल के साइड में रख देंगे। ये इधर कुकर में भी विसल आ चुकी हैं। अब इसमें हम देख लेंगे ओपन करके। ये देखिए अच्छे से हमारे सॉफ्ट हो चुके हैं। आप मैसर की हेल्प से या फिर किसी स्पैचुला की हेल्प से इस तरह से मैश करते हुए आराम से पका लेंगे इसको मीडियम टू लो फ्लेम पे। अभी ये आप देख सकते हैं एक इसका अच्छा सा पेस्ट बनके तैयार हो चुका है। ये देखिए बिल्कुल थिक। अब इसमें डालेंगे अपने जो भिगोए हुए मसाले हमने तैयार किए थे, इनको भी डाल देंगे। और डालने के बाद साथ में डाल देंगे ये ग्रीन मटर, इनको भी साथ में ही डालना है। डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे इनको। इस तरह से मिक्स करते हुए दो से तीन मिनट तक अच्छे से भून लेंगे हम सारे मसाले, जिससे ऑयल अच्छे से रिलीज कर दें। ये देखिए मसालों ने अच्छे से ऑयल रिलीज कर दिया, इसका मतलब अभी मसाले हमारे अच्छे से पक चुके हैं। ये देखिए अब इसमें डाल देंगे हम मशरूम जो हमने चॉप करके रखा था इस तरह से।
इस तरह से मशरूम को चलाते हुए अच्छे से दो से तीन मिनट तक भून लेंगे, जिससे कि मसाले हमारे मशरूम के अंदर तक अच्छे से चले जाएँ। और इससे क्या होता है, फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है सब्ज़ी का, बिल्कुल अलग से फ्लेवर आ जाता है। अब इसमें लिड लगा के हम बिल्कुल भी इसमें पानी नहीं डालेंगे, लिड लगा के एक से दो विसल आने तक पका लेंगे। ये आप देख सकते हैं, इसमें मशरूम अपना खुद पानी रिलीज़ करता है। ये देखिए कितना सारा पानी मशरूम ने रिलीज़ किया है। अब इस स्टेज पे अगर आपको ग्रेवी थोड़ा सा पतली चाहिए तो आप थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं, नहीं तो इतनी ग्रेवी परफेक्ट है, बिल्कुल बहुत ही यमी लगती है ये सब्ज़ी खाने में। अभी हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे क्योंकि हमें थोड़ी सी पतली ग्रेवी चाहिए इसकी। ये हमने बिल्कुल घर के मसालों से तैयार की है सब्ज़ी, बेसिक मसालों से। ये बहुत ही यमी लगती है खाने में और ये बिल्कुल ढाबा स्टाइल है, बहुत ही यमी लगती है खाने में। आप इसे झट से बस पंद्रह मिनट में बना के तैयार कर सकते हैं। इस तरह से ढक के भी दो से तीन मिनट तक पका लेंगे। ये देखिए पक चुकी है। अब इसको हम गार्निशिंग कर देंगे हरे धनिए के पत्ते से, फ्रेश कटा हुआ। ये देखिए इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे इसमें। ये बिल्कुल हमारी सब्ज़ी सर्व करने के लिए तैयार है। आप इसे चपाती के साथ या फिर पराठे के साथ, ये चावल के साथ भी बहुत ही यमी लगती है, आप इंजॉय कर सकते हैं। एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिएगा फ्रेंड्स। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिएगा फ्रेंड्स। Thank you.